हे गाइस, देखो लगभग इस टाइम बाज़ार में काफ़ी अच्छा गिरावट हो रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि शांति बना कर रखना चाहिए। बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो लगभग आज के रेट पे बहुत सस्ते देखने को मिल रहे हैं। और लगभग मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो वार ख़त्म हुआ किसी भी तरीके से, जिस दिन से देखो बहुत दिनों से वार चल रहा है, अगर आप देखोगे तो आधा से ज़्यादा यूक्रेन तो एक तरीके से हम देखें तो आधा खत्म ही हो चुका है। जितना भी लगभग उनके पास इकोनॉमिक पॉइंट था सब कुछ खत्म हो चुका है। तो अब ये जो है कि एक दूसरे के मतलब मान लीजिए कोई सपोर्ट कर रहा बाहर से, तो उनके सपोर्ट पे ये ज़्यादातर लगभग अब एक हिम्मत दिखा रहे हैं। लेकिन फिर भी कोई लगभग यहाँ पर फिजिकली नहीं आ रहा, सभी लोग लगभग अपना केवल प्रोडक्ट ही दे रहे हैं, किसी न किसी तरीके से कोई डिफेंस में ऐसे वैसे कुछ ना कुछ हेल्प कर रहा। तो मुझे लगता है कि एक तरीके से यूक्रेन आज नहीं तो कल तो गया ही गया पूरी तरीके से, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुका है। अब रशिया ये चाहेगा कि इस ये जो मामला है इसको जल्दी से जल्दी सुलटाना है। अगर ये ख़त्म हो जाता है आने वाले 10-15 दिनों में या एक महीने में, क्योंकि वार ज़्यादा लंबा नहीं चलता, क्योंकि देखो भाई झगड़े करने से सबको नुकसान होता है, शांति बनाए रखना चाहिए कहीं पर भी हो। तो ये वार अगर ख़त्म होता है और मार्केट अगर दौड़ना शुरू करेगा तो कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो लगभग बहुत तेज़ भागना शुरू करेंगे। यहाँ पर कौन सी कंपनी है तो पहले उसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। कंपनी का मार्केट कैप लगभग 6500 करोड़ के आसपास है। कंपनी लगभग आपको डिविडेंड वगैरह भी देती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और लगभग प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी जो आपको देखने को मिल जाएगा वो fifty eight fifty eight percent के आसपास है। एक भी शेयर यहाँ पर प्लेज नहीं किया गया है अभी। यहाँ पर कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी जो देखोगे काफ़ी पॉजिटिव है, thirty five percent thirty two percent के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देखोगे तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री आपको देखने को मिल रही है और लगभग forty seven point five seven percent मतलब 48% का कंपनी जो है आपका पैसा कंपाउंडिंग कर रही है पिछले पाँच सालों से। प्रमोटर ने यहाँ पर बताया कि प्रमोटर होल्डिंग है decrease over last three year, पिछले तीन साल में छः परसेंट के आसपास प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी घटाई है, जो कि लगभग आगे हम देख लेंगे। ये पिछले छः साल के तीन साल की बात आपको बताई जा रही है। यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, पिछले तीन सालों से आपको बताया जा रहा है। देखो प्रमोटर्स के पास जो हिस्सेदारी थी पहले फिफ्टी सेवन परसेंट था और लगभग बीच बीच में यहाँ पे देखो तो 58% कर लिया गया, अभी भी 58% है। तो लगभग अभी प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है, पहले बेचा था बहुत पहले। यहाँ पर फॉरेन वालों के पास देखो 10% है, डोमेस्टिक वालों के पास देखो 18% है, पब्लिक के पास देखो 12% के आसपास है। और यहाँ पर कंपनी के पास देखोगे तो ये अपना जो नेट कैश फ्लो है इसको बढ़ा रहे हैं और ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आता है। देखो ऑपरेटिंग एक्टिविटी मतलब बिजनेस, बिजनेस जो कर रहे हो ना वहाँ से पैसे आ रहे हैं। ऐसा नहीं कि लगभग आपने कोई असेट सेल किया वहाँ से पैसे आए, कहीं आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा था वहाँ से पैसे आए, या कहीं पर आपने कहीं आपका पेमेंट रुका हुआ था वहाँ से पैसे आए, ना ना ना, उसको वो अलग होता है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आया है, समझ लो। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो लगभग मैंने आपको बताया पिछले दो साल से इंप्रूव करते आ रहा है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो जो net profit increasing, profit margin भी इसका इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी में काफ़ी ज़्यादा लो डेट है, स्ट्रॉन्ग कैश जनरेशन एबिलिटी है, कंपनी के पास कैश जनरेट करने के बहुत बड़ी एबिलिटी आपको देखने को मिल जाएगा। एनुअल नेट प्रॉफिट इंप्रूव हो रहा है, यहाँ पर book value per share increase होता हुआ नजर आ रहा है और एक भी शेयर जो यहाँ पर प्लेज नहीं है, जैसे कि लगभग मैंने आपको बता दिया। अब कंपनी देखो किसके लिए काम करती है।
ज्वेलरी सेगमेंट में कंपनी काम करती है, इयररिंग बनाती है और उसके साथ साथ लगभग जो है डायमंड हो गया, गोल्ड हो गया, इसके लिए कंपनी काफ़ी ज़्यादा ये कर लेती है। और लगभग पावर मतलब रिन्यूएबल एनर्जी में भी कंपनी आजकल के डेट में काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है। यहाँ पर ये देख सकते हो, ये इसके कुछ प्रोडक्ट हैं जिनके नमूने आपको यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं। यहाँ पर देखो मैं आपको बता दूँ, लगभग भारत और चाइना में ये कंपनी अपना प्रोडक्ट बनाती है और बनाने के बाद लगभग जो ये सारे मतलब पूरे वर्ल्ड में ये कंपनी जो है अपना प्रोडक्ट ले जाकर सेल करती है। यूएसए यूके लगभग इसका जो है मेन बहुत बड़ा लगभग इसका Market है, जहां से लगभग 40, 60, 70% का रेवेन्यू जनरेट कर लेती है ये कंपनी। और भी लगभग ये एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रही है चारों तरफ से। और याद रखिएगा कि ये लगभग केवल इंडिया में ही नहीं, लगभग पूरे वर्ल्ड में कंपनी फैला हुआ है, पूरे वर्ल्ड वाइड ये कंपनी फैली हुई है। 30 से भी ज़्यादा कंट्री में आपको देखने को मिल जाएगा इसका जो प्रोडक्ट है। और लगभग 24 आवर्स जो है आप इसके प्रोडक्ट खरीद सकते हो। अगर आप यूके में हो, यूएस में हो, तो वहाँ पर क्या है कि ऑनलाइन ओटीटी के मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ये ज़्यादातर चलता है, 24 आवर्स ये चलता रहता है। जैसे मैंने आपको बताया टू कंट्री में, इंडिया और चाइना में काफ़ी यहाँ पर जो है अच्छे दाम पे मिल जाता है। इस वजह से लगभग 30 से भी ज़्यादा कंट्री जिस तरीके से मैंने आपको बताया, अभी जो है कंपनी लगभग रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर भी फोकस कर रही है, लगभग वाटर ट्रीटमेंट के ऊपर, एनर्जी के लिए आजकल के डेट में ये कंपनी सोलर पे भी ध्यान दे रही है और विंड एनर्जी में भी कंपनी ध्यान दे रही है। कंपनी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं वो उसका नाम है Vaibhav Global. ये देख सकते हैं विजय खेड़िया ने इस कंपनी में बहुत मोटा पैसा लगा रखा है और उन्होंने तो हर बार इसको खरीद रखा है। और ये स्टॉक अगर आप देखोगे तो पिछले एक महीने से लगभग 12%, पिछले छः महीने में लगभग 48%, ईयर टिल डेट में 29% और पिछले एक साल में इस कंपनी की चटनी बन गई है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लगभग 60% ये स्टॉक गिर चुका है। कितना? 60%, मतलब बहुत बड़ा परसेंटेज होता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लगभग एक हज़ार रुपये का शेयर आपको चार सौ रुपये में मिला। वाह, बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन अब लगता है कि स्टॉक थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर दिया। पिछले पाँच दिनों से देखो बाजार तो गिर ही रहा, लेकिन अब ग्रीन में ट्रेड कर रहा। पिछले एक महीने से देखो तो ये गिरावट था, गिरावट के बाद ये देखो यहाँ से कंसोलिडेशन स्टार्ट हो चुका। तो हज़ार रुपये का शेयर चार सौ रुपये में आके मिल रहा है यहाँ पर, मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा सस्ता मिल रहा। और ये ऐसा नहीं कि पहली बार गिरा है, काफ़ी पहले भी गिर चुका है। देखो यहाँ पर गिरा नाइन्टी फोर परसेंट का गिरावट, फिर यहाँ पर देखोगे तो लगभग यहाँ पर भी कंपनी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट का गिरावट, फिर यहाँ पर भी एज इट इज़ आपको देखने को मिला कितना सिक्सटी परसेंट का गिरावट आपको देखने को मिला। और उसके बाद देखोगे हर गिरावट के बाद स्टॉक्स ने लगभग यहाँ पर देख लो लगभग कितना अच्छा पंद्रह सौ परसेंट का रिटर्न दिया। पिछले गिरावट के बाद कंपनी ने देखो फोर थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया। यहाँ पर भी गिरावट से पहले लगभग कंपनी ने छः सौ परसेंट का रिटर्न दिया, तो फिर यहाँ पर गिरावट हुआ। सिंपल लॉजिक है, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। याद रखेगा कभी कभी ज़्यादा दिमाग लगाना भी खतरे की घंटी बज जाती है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि स्टॉक अपने आप रियल वैल्यू पर मिल रहा है। Vaibhav Global ध्यान रखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि दोबारा वीडियो बनाकर मैं एक दिन आपको बता रहा हूँ कि ये स्टॉक लगभग आपको सिक्सटी परसेंट के डिस्काउंट पे देखने को मिल रहा था और आपने नहीं खरीदा, और आज के डेट में लगभग ये कंपनी जो है आसमान में दौड़ रहा है और लोग खरीदने की कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन नहीं मिल रहा होगा। फिर लोग बोलेंगे कि सर आप तो पहले नहीं बताते हो, स्टॉक भाग जाता है तो फिर बताते हैं। तो देखो क्या होगा कि आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिंपल है, वीडियो आपको पहले देखना है। और मैं आपको बता दूं ये बिज़नेस जो है लगभग रूस में भी करता है। तो रूस में करता है तो रूस की इकोनॉमिक देख रहे हो किस तरीके से लगभग काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। एक्सपोर्ट इंपोर्ट की वजह से लगभग जो है बहुत सारे सेंक्शन लगाए गए हैं, तो इस वजह से ऐसे बिजनेस तो एकदम रुक से गया है। देखो जब वार होता है ना तो ये क्या है, ये शो ऑफ वाले प्रोडक्ट है, ये एक इनर फीलिंग वाले प्रोडक्ट है, तो ये ज़्यादातर चलती नहीं है, समझ लो वार के सिचुएशन में। लेकिन वार अगर दुनिया सब कुछ शांत हो तो यही सारी चीज़ ज़्यादातर चलती है। और ये कंपनी अपना प्रोडक्ट पोर्टफोलियो भी इंक्रीज़ कर रही है, मतलब प्रोडक्ट एक एक प्रोडक्ट जो है बढ़ाते जा रही है। तो आपको कैसा लगा ये स्टॉक आप खुद भी बता सकते हो कमेंट में। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में ओपन होगा। डिलीवरी चार्जेस भी फ्री लगेगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।